नमस्कार, मैं हूं माही सिंह और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। arvind kejriwal जो 2013 में भ्रष्टाचार खत्म करने के लिए उन्होंने अपनी एक पार्टी बनाई, लेकिन आज उनके कई सारे नेता जेल में बंद हैं। मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन और बहुत सा एक दो नेता और जो जेल में बंद हुए, लेकिन अब ये तलवार arvind kejriwal के ऊपर भी लटकती हुई नजर आ रही है। तो क्या आने वाले समय में arvind kejriwal की भी गिरफ्तारी हो सकती है? क्योंकि हेमेंद्र सुरे, हेमंत सोरेन के बाद उनकी जो गिरफ्तारी की अटकलें अब और तेज होती हुई नजर आ रही हैं। तो ऐसे में हम जानते हैं, आज आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम 2024 के महासंग्राम में। तो हमारे साथ हमारे कुछ साथी मौजूद हैं और हम उनसे बात करेंगे कि क्या arvind kejriwal को पांचवें सम्मन के बाद उनकी मुश्किलें और आने वाले समय में बढ़ती हुई नजर आएंगी। तो हमारा पहला सवाल है अमन सर से कि अमन सर, आने वाले समय में क्या arvind kejriwal की गिरफ्तारी हो सकती है या फिर वो आगे वो बचते हुए नजर आएंगे?
देखिए बिल्कुल, और arvind kejriwal के बारे में आपने जिक्र किया, जाहिर सी बात है कि आपने शुरुआत की कि उनकी जो पार्टी बनी थी वाकई वो भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ते हुए बनी, लेकिन ऐसे कई मामले सामने आए जिसमें ये लगा कि क्या वाकई आम आदमी पार्टी जो है करप्शन के खिलाफ है, क्योंकि कई सारे नेता उनके जेल में बंद हैं। सत्येंद्र जैन की आपने बात की, वाकई उनका भी नाम रहा। मनीष सिसोदिया जो अभी भी जेल के अंदर बंद है, लगभग साल भर उनको होने को आ गया, संजय सिंह जेल के अंदर बंद है। तो ये लगातार सवाल उठ रहे हैं कि क्या अब arvind kejriwal जो मुख्यमंत्री हैं, क्या वो भी गिरफ्तार हो सकते हैं, क्योंकि पांचवा समन उनको माही जी जा चुका है। तो ऐसे में एक बार फिर सवाल खड़े हो रहे हैं कि क्या दो तारीख को वो ED के सामने पेश होंगे, जबकि दो तारीख को उन्होंने ऐलान किया है कि वो bjp ऑफिस के सामने धरना करेंगे, प्रदर्शन करेंगे, क्योंकि चंडीगढ़ का चुनाव हुआ है उसमें जो मेयर bjp का बना है उसके खिलाफ वो पूरी की पूरी आंदोलन की कह सकते हैं कमान अपने हाथों में लेना चाहते हैं। तो ये स्पष्ट है कि दो तारीख को भी शायद ही वो ED के सामने पेश हों। रही बात की क्या हेमंत सोरेन के बाद एक और मुख्यमंत्री जो कह सकते हैं कि पद पर रहते हुए जो है एक बार फिर जेल के अंदर जाते हुए नजर आएंगे, क्योंकि यही हाल हेमंत सोरेन को लेकर भी था कि दस समन हो चुके थे और लगातार ये कहा जा रहा था कि आखिर वो क्यों बच रहे हैं, क्यों भाग रहे हैं, क्या उनको ED पकड़ लेगी। और आखिर में यही हुआ कि ED के सामने जब वो पेश हुए तो ED ने उनको जो है सलाखों के पीछे पहुंचा दिया। और अब इसको लेकर अब जो पहले ही बात कही जा रही थी कि arvind kejriwal को भी ED जेल के अंदर बंद करना चाहती है, काफ़ी हद तक इसको बल मिला है, इस बात को मजबूती मिली है कि आने वाले दिनों में अगर arvind kejriwal ED के सामने पेश होते हैं या पूछताछ होती है तो उनको गिरफ्तार किया जा सकता है।
लेकिन सर, जैसे arvind kejriwal हमेशा दावा करते हैं कि उनकी पार्टी को या उनके नेताओं को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है और भाजपा उनको फंसा रही है।
जी।
तो ऐसे में मनीष सिसोदिया मनीष सिसोदिया और नेता जो उनके जेल में बंद हैं, वो काफी टाइम से जेल से बाहर आने की कोशिश कर रहे हैं। बड़े बड़े वकील उनके उनको निकलवाने के लिए बाहर उनकी जद्दोजहद में लगे हैं। तो ऐसे में कुछ तो पेच होगा जो वो बाहर नहीं आ पा रहे, उसका क्या रीजन?
देखिए, बिल्कुल, बिल्कुल सही बोला आपने, क्योंकि लगभग साल भर का वक्त हो गया और यही बात हर कोई कहता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि कई बार ज़मानत की अर्जियां भी दाखिल हुई हैं, कई बार सुनवाई भी हुई है, लेकिन अभी तक वो जेल के अंदर बंद हैं। तो सवाल यही उठता है कि आखिर ऐसा ED के पास क्या है, क्या ऐसी चीज़ है जो लगातार समय उनको मिल जाता है, क्योंकि एक साल लगभग उनको जेल के अंदर हो गया तो काफ़ी समय होता है कि उनके खिलाफ जो तमाम सारे सबूत हैं वो अदालत में रखे जाएँ, तमाम चीज़ें उनके खिलाफ जो वो कहते थे उनको सामने रखा जाए, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ होता हुआ नज़र भी नहीं है। आपको याद हो तो जो सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज हैं उन्होंने भी यही बात कही कि भाई आखिर कितना बड़ा गुनाह मनीष सिसोदिया ने किया है कि लगातार आप उनको जेल के अंदर बंद रख रहे हो, क्या वजह है कि उनको आप जमानत नहीं दे रहे हो। तो ये सारी संभावनाएं और लगातार आम आदमी पार्टी बात कहती रही कि भाई हमारे ऊपर जो ED का शिकंजा इस तरह कसा जा रहा है, यानी कि हमें पॉलिटिकल तौर पर कमज़ोर किया जा रहा है, क्योंकि लोकसभा इलेक्शन बहुत नज़दीक है, तो उसको देखते हुए कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी के ऊपर एक प्रेशर क्रिएट किया जा रहा है कि उनकी पार्टी जो है बड़े लेवल पे कोई कैंपेन ना कर सके, जो लगातार संभावना है कि इस बार तीन सीटों पर दिल्ली में आम आदमी पार्टी लड़ेगी, वहीं तेरह सीटों पर लगभग पंजाब में लड़ती हुई नजर आएगी। तो यही बात कह रहे हैं कि bjp उनको डराना चाहती है ताकि वो पूरी कह सकते हैं शिद्दत के साथ में चुनाव लड़ते हुए नजर ना आए।
जैसा सर ने बोला कि bjp उनको डराना चाहती है, लेकिन आने वाले समय में सबसे बड़ा सवाल यही खड़ा होता है कि arvind kejriwal जो सबसे बड़ा भ्रष्टाचार का वो बनते थे कि वह हम भ्रष्टाचार नहीं होने देंगे, लेकिन क्या रीजन है कि वो सबसे ज्यादा भ्रष्टाचार करते हुए नजर आए। तो अक्षय, आखिर में क्या रीजन है कि उनके पार्टी के कई नेता जैसे शांति भूषण और कपिल मिश्रा और ऐसे नेता, तमाम नेता थे वो उनकी पार्टी को छोड़ते हुए नजर आए। क्या arvind kejriwal सच में भ्रष्ट हैं? क्योंकि कुमार विश्वास जब पार्टी से बाहर हुए तो उन्होंने काफी बयानबाजी कपिल arvind kejriwal के लिए की थी और कपिल मिश्रा के लिए, तो ऐसे में क्या वाकई में वो भ्रष्टाचार में लिप्त है या नहीं?
देखिए, इसमें दो चीज़ें मैं कहीं न कहीं आधार मानूँगा। जिस तरीके से आपने यहाँ पर सवाल किया और कई नामों को शामिल किया, वाकई में बड़े नाम ये रही हैं। और जिस वक्त 2012-13 में यहाँ आम आदमी पार्टी का गठन हुआ था, संयोजक arvind kejriwal लगातार कहे जाते हैं, लेकिन कई ऐसे चेहरे थे जो उस वक्त arvind kejriwal के साथ जुड़े थे, लंबी बड़ी पहचान उस वक्त अपनी रखते थे, जो अब पार्टी के साथ नहीं है। उन्हीं चेहरों में शुमार यहाँ कवि कुमार विश्वास का नाम भी आपने जिक्र भी किया कुमार विश्वास का। तो देखिए, कुमार विश्वास ने हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान इस बात का खुलासा किया कि जब यहाँ दिल्ली में सरकार arvind kejriwal की बनी, बतौर मुख्यमंत्री उन्होंने सूबे की कमान संभाली, तो देखिए कुमार विश्वास ने तो कहीं ना कहीं जो कारण, जो वजह यहाँ पर दी थी पार्टी छोड़ने की, वो arvind kejriwal का व्यवहार दिया था कि जब से वो अ, पार्टी बनने से पहले और मुख्यमंत्री बनने से पहले arvind kejriwal और मुख्य रूप से या कुमार विश्वास के बीच जो रिश्ता था, उस रिश्ते में काफी फर्क आया जब से केजरीवाल ने मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी संभाली। हाँ, उन्होंने कारण ये दिया था, लेकिन बात अगर भ्रष्टाचार की हो तो देखिए यहाँ पर सबसे बड़ा जो मामला इस समय दिल्ली सरकार को या आम आदमी पार्टी को घेर रहा है वो मुख्य रूप से यहाँ पर दिल्ली का तथाकथित शराब घोटाला है। लेकिन एकमात्र ये नहीं है, अब कई ऐसे नाम, कई ऐसे मामले, कई ऐसे घोटाले लगातार आ रहे हैं। आज आपको बताएं तमाम दर्शकों को कि दिल्ली जल बोर्ड घोटाले में ED ने दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया है और जल बोर्ड का जो घोटाला है ये मामला भी लगातार बढ़ता जा रहा है। ऐसे इसके अलावा भी कई ऐसे मामले हैं जो लगातार यहाँ दिल्ली सरकार के अधीन आ रही हैं, जो कहीं ना कहीं दिल्ली सरकार को घेर रहे हैं। तो वाकई में यहाँ पर देखा जाए तो arvind kejriwal की मुश्किलें बढ़ और ज्यादा बढ़ती नजर आ सकती है, क्योंकि आप इस बात को नहीं नकार सकते कि संजय सिंह कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी के उन स्तंभों में से एक थे जिस पर पार्टी खड़ी हुई थी। अब संजय सिंह नहीं है और केजरीवाल तो देखिए सबसे बड़ा नाम, सबसे बड़ा चेहरा हमेशा से रहे हैं आम आदमी पार्टी के पिछले ग्यारह बारह सालों में, और केजरीवाल पर जो गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है वो तो नीचे और ज्यादा खिसकती जा रही है, केजरीवाल के सर पर मैं कहूंगा आ चुकी है। तो केजरीवाल की भी मुश्किलें बढ़ रही है और पूरी तरीके से पार्टी की भी यहाँ पर मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही है।
जी बिल्कुल, लेकिन जो ईमानदारी का दम खम भरने वाले arvind kejriwal बोलते थे कि उनको आ, कोई सरकारी बंगला नहीं चाहिए, वो वीआईपी कल्चर को नहीं फॉलो करना चाहते, लेकिन लास्ट में वो वही काम करते हुए नजर आए और वो उन्होंने अपने बंगलों में इतना सारा पैसा लगाया, तो कहीं ना कहीं उनके ऊपर ये सवाल उठाने का मौका पार्टी को देते हैं, भारतीय जनता पार्टी को या अन्य पार्टियों को।
वाकई में माही देखिए, जिस तरीके से आपने यहाँ पर शीश महल विवाद की बात की तो मनोज तिवारी वो bjp के सांसद थे जिन्होंने इस मामले को उठाया था और मुझे लगता है कि अप्रैल वो महीना था साल 2023 का जब वीडियो वायरल हुआ था arvind kejriwal के नए घर का, या कहें कि घर में जब रेनोवेशन हुआ था उसके बाद का वीडियो वायरल हुआ था, जिस पर कहते मनोज तिवारी भी नजर आए, bjp के तमाम नेता कार्यकर्ता, कि arvind kejriwal ने अपने इस घर का जो यहाँ पर नवीनकरण कराया है उसमें करीब अट्ठावन करोड़ रुपए की लागत लगाई गई है। शीश महल उसे नाम दिया गया था और उसके बाद इसकी शिकायत की गई, जिसके बाद सितंबर महीने में सीबीआई ने इस मामले में एफआईआर भी दर्ज कर ली है। अब आप ये देखिए कि कई ऐसे मामले, जिस तरह से अभी हम यहाँ पर जिक्र कर रहे थे जल बोर्ड घोटाले का, तथाकथित शराब घोटाला तो सर्वोपरि माना जा रहा है, कई बड़े दिग्गज नेता पार्टी के इस मामले के तहत जेल के अंदर मौजूदा वक्त में बंद है। उसके बाद यहाँ पर जिस तरीके से आता है यहाँ पर शीश महल विवाद, शीश महल विवाद तो देखिए सीधे तौर पर arvind kejriwal को यहाँ पर कटघरों में खड़ा करता है कि आपकी पार्टी, जिस तरीके से आपने यहाँ पर सवाल किया कि लगातार जो आप दावे किया करते थे कि यहाँ पर भ्रष्टाचार मुक्त दिल्ली को कर देंगे, वादे आपने यहाँ पर किए कि भ्रष्टाचार बिल्कुल नहीं रहेगा, एक बार चुनिए arvind kejriwal को, चुन लिया है arvind kejriwal को और निकल के क्या आ रहा है, निकल के यहाँ पर भ्रष्टाचार आ रहा है, निकल कर जल बोर्ड में भ्रष्टाचार आ रहा है, निकल कर यहाँ पर शीश महल में भ्रष्टाचार आ रहा है, निकल कर यहाँ पर जो है तथाकथित शराब घोटाले में, अब वो तथाकथित शराब घोटाला है या वाकई में शराब नीति में भी घोटाला हुआ है, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन यहाँ arvind kejriwal ने वाकई में जो छवि उन्होंने जनता के मन में बनाई थी और जो छवि उन्होंने जनता के मन में बनाई थी उसका प्रभाव दिल्ली पर ही नहीं, दिल्ली के आसपास और कई राज्यों में देखने को मिल रहा था। आप नहीं भुला सकते गुजरात विधानसभा चुनावों में पांच सीटें आम आदमी पार्टी ने इसी तरह नहीं जीती। कहीं ना कहीं यही आधार रहा था आम आदमी पार्टी का, जो अब मुझे लगता है पूरी तरीके से धूमिल होता नजर आ रहा है।
जी बिल्कुल, जैसा कि आपने बोला कि arvind kejriwal कहीं ना कहीं इस मामले में अटकते हुए नजर आ रहे हैं और कहीं उनको पांचवा सम्मन आ चुका है, तो ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि आने वाले दिनों में जैसे हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी हुई, क्या arvind kejriwal की गिरफ्तारी हो सकती है या नहीं। फिलहाल आपको जो लगता है आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए next9news पर।